Dear student, welcome to our YouTube channel study one. तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और दिखाएंगे कि अगर आप b.ed कर रहे हैं बर्धमान यूनिवर्सिटी से, तो आप कैसे प्रक्टिकम को बनाते हैं और कैसे प्रक्टिकम को बनाया जाता है। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि प्रक्टिकम का कॉपी कैसे तैयार किया जाता है b.ed के लिए सेमेस्टर 2 में। तो अगर आप b.ed कर रहे हैं कोई भी कॉलेज से, बर्धमान यूनिवर्सिटी से, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और सीखिए कि कैसे b.ed में प्रक्टिकम बनाया जाता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे प्रक्टिकम को तैयार किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले ये है आपका फ्रंट पेज, जो कि है बर्धमान यूनिवर्सिटी का b.ed college का प्रक्टिकम। तो इस देखिए फ्रंट पेज में देखिए आपको फ्रंट पेज को सबसे पहले तैयार करना है। तो देखिए फ्रंट पेज में आपको कैसे बनाना है, तो सबसे पहले आपको लिख लेना है अपना कॉलेज का नाम, जिस कॉलेज से आप b.ed कर रहे हैं। जैसे यहाँ Agniveena college of education college का नाम लिखा हुआ है, तो आप अपना कॉलेज का नाम लिख लीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद कॉलेज का कहाँ पे है, कॉलेज का एड्रेस लिख लीजिएगा। और ये आपका NCVT से रिकॉग्नाइज्ड है कि नहीं वो लिखना है, वो भी लिख दीजिएगा। आप इस प्रकार से ऊपर में लिख सकते हैं। और सबसे पहले बता देते हैं आपको कि ये जो फ्रंट पेज है इसको आप अपना हाथ से भी तैयार कर सकते हैं डिज़ाइन करके, अन्यथा आप इसको अपना प्रिंट आउट करा सकते हैं। प्रिंट आउट करा के इस प्रकार उसको बना के कॉलेज में submit करना है आपको। तो देखिए ये हो गया आपका अपना कॉलेज का एड्रेस लिख दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या लिखना है, प्रक्टिकम जो आप बना रहे हैं वो लिखना है। थोड़ा डिज़ाइन करके लिखिएगा तो देखने में अच्छा लगता है, इसीलिए प्रक्टिकम को थोड़ा डिज़ाइन करके लिखा जाता है ताकि देखने में अच्छा लगे। और उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे लिखना अपना कोर्स नाम, यहाँ पे कोर्स का कोड लिखना है। ये आपका 7A course का प्रक्टिकम है। और सब्जेक्ट का नाम लिखना, तो सब्जेक्ट का नाम क्या है इसमें देखिए, सब्जेक्ट है आपका pedagogy of social science teaching, यानी कि इसका मतलब होता है सामाजिक विज्ञान शिक्षण का शिक्षण। तो pedagogy of social science teaching का ये प्रक्टिकम है। तो इस प्रकार आप सब्जेक्ट का नाम लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपना नाम लिखना है, अपना नाम यहाँ पे लिख लीजिएगा। उसके बाद आपका कौन सा सेमेस्टर है, सेमेस्टर 2 है, सेमेस्टर 2 लिखिएगा। फिर यहाँ रोल नंबर लिखना है, फिर यहाँ पे स्टूडेंट आईडी लिखना है, फिर सेशन लिखना है, आपका कौन सा सेशन है। तो ये सब इस तरह से लिख लीजिएगा फ्रंट पेज पे। ये देखिए एक वाइट पेज है जो कि A4 size का पेज है, उसी में आपको इस तरह से अपना बनाना है।
फ्रंट पेज को। तो इस प्रकार आप अपना फ्रंट पेज को तैयार कर लीजिएगा। देखिए इस प्रकार बना हुआ है। आप चाहे तो इसको पेन से अपने से डिज़ाइन कर सकते हैं, अन्यथा प्रिंट आउट करा सकते हैं। तो जैसे आपको सुविधा हो वैसे आप करा लीजिएगा। तो देखिए ये आपका फ्रंट पेज रेडी हो गया। ये आपका प्रक्टिकम है pedagogy of social science teaching का। उसके बाद देखिए फर्स्ट पेज आपको कैसे रेडी करना है। तो ये बनाने के लिए आपको सबसे पहले वाइट पेज चाहिए। वाइट पेज ले लीजिएगा आप अपना वाइट पेज जो कि आता है A4 size का। A4 size का वाइट पेज लेना है। वाइट पेज में ही आपको प्रक्टिकम को लिखना है। आपको रेड पेन में नहीं लिखना है, ब्लू ब्लैक ग्रीन पेन से लिखना है। जैसे थोड़ा डिजाइन करके लिखना पड़ता है इसको, तो आप लिख लीजिएगा इस प्रकार। उसके बाद देखिए फर्स्ट पेज दिखाते हैं आपको कैसा है। फर्स्ट पेज में क्या लिखना है। देखिए यहाँ पे कॉलेज का नाम है Lohapur Birbhum Agnibina school of education B.Ed। और यहाँ पे देखिए सर्टिफाइड लिखा है, सर्टिफिकेट लिखा है, सॉरी सर्टिफिकेट लिखा है। तो इसमें इस प्रकार से एक सर्टिफिकेट भी लगाया जाता है। आप चाहे तो लगा सकते हैं, अन्यथा नहीं भी लगा सकते हैं इसको, ये ज़रूरी नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट, तो ये एक्नॉलेजमेंट माने स्वीकृतियाँ जो होता है, स्वीकृति जिसको कहते हैं हम, तो इसको आपको लिखना पड़ता है। तो इस प्रकार आप इसको लिख लीजिएगा स्वीकृति को। देखिए यहाँ पे जैसे जैसे लिखा है उस प्रकार से आपको लिखना है। तो हम इसको स्क्रॉल कर रहे हैं वीडियो को, धीरे धीरे आप देख लीजिए। और अगर आपको इस प्रकार नहीं दिख रहा तो आप इस वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। और अगर आपको इसको लिखना है तो आप इसको स्क्रीनशॉट मार के भी रख सकते हैं। इस प्रकार से लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे है कंटेंट। कंटेंट में आपको लिखना है। कंटेंट का मतलब होता है आपका सामग्री। तो इसमें आपको सामग्री के बारे में लिखना कि आप जो ये प्रक्टिकम बना रहे हैं इसमें कौन कौन सा सामग्री आप यूज़ कर रहे हैं, क्या क्या बना रहे हैं, उसके बारे में आपको यहाँ लिखना है। तो देखिए यहाँ पे आपको कैसे लिखना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपका सीरियल नंबर देना, फिर यहाँ पे अपना टॉपिक लिखना जिस टॉपिक के बारे में आप लिख रहे हैं, यहाँ पे पेज नंबर देना है। तो आपको इस प्रकार से बनाना है। देखिए फर्स्ट सीरियल नंबर फर्स्ट में यहाँ पे देखिए फर्स्ट सीरियल नंबर में इंट्रोडक्शन लिखा हुआ, तो आपको भी इस प्रकार से लिखना है। सबसे पहला सीरियल नंबर देना है एक, उसके बाद इंट्रोडक्शन लिखना है। इंट्रोडक्शन मतलब होता है परिचय, तो परिचय में आप क्या लिख रहे हैं उसके बारे में लिखना पड़ता है। तो परिचय यहाँ दे देना है। उसके बाद ये कितना पेज नंबर पे, वो पेज नंबर यहाँ पे आपको <clears throat> दर्शाना है। तो पेज नंबर देखिए 4 से 5 में इंट्रोडक्शन है। जैसे आपको चलिए दिखा देते हैं 4 से 5 नंबर पेज नंबर में क्या है। तो देखिए ये है आपका इंट्रोडक्शन, ये है 3 नंबर पेज, पेज के बाद फिर 4 नंबर पेज, इसमें इंट्रोडक्शन लिखा है। इस प्रकार से आपको पेज नंबर देना है।
पेज नंबर दे के आपको लिखना है। तो देखिए इंट्रोडक्शन हो गया, 4 से 5 पेज नंबर में इंट्रोडक्शन है। उसके बाद है दूसरा नंबर में ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है उद्देश्य। तो उद्देश्य आपका जो है वो लिखे हैं आप कितना पेज नंबर में, ये सीरियल नंबर 2 पे लिखे हैं तो सीरियल नंबर 2 दे देना है। और ऑब्जेक्टिव आप पेज नंबर 6 पे लिख रहे हैं तो पेज नंबर 6 दे देना आपको। उसके बाद
इसके बाद देखिए लिखा हुआ है reason behind implementing social awareness campaign. इसका जो आपका लिखा हुआ पेज नंबर 7 से 8 में लिखा हुआ है। देखिए reason behind implementing social awareness का मतलब होता है आपका सामाजिक जागरूकता अभियान को लागू करने के पीछे कारण। तो इसमें
कारण क्या है उसके बारे में आप यहाँ लिख रहे हैं। तो ये कितना पेज नंबर पे लिख रहे हैं, ये पेज नंबर आपको देना है। देखिए यहाँ से आप सीरियल नंबर 3 पे लिख रहे हैं, पेज नंबर कितना है 7 से 8 पेज नंबर पे आप इसके बारे में लिख रहे हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए है आपका यहाँ पे reason behind selection of Lohapur. आप लोहापुर में सिलेक्शन हुए, लोहापुर के चयन के पीछे कारण क्या है इसमें आपको लिखना है। तो यहाँ पे आप उसके बारे में लिखना है। तो इसको आप कितना पेज नंबर में लिख रहे हैं, ये लिख रहे हैं 9 से 10 नंबर पेज में, तो वो लिख देना है। ये सीरियल नंबर 4 है आपका। तो उसके बाद आपका देखिए यहाँ पे है step taken to clean Lohapur. Lohapur को क्लीन रखने के लिए, क्लीन करने के लिए कौन सा स्टेप आप अपनाते हैं वो उसके बारे में आपको लिखना, यहाँ पे लिखना 11 से 12 नंबर पे। उसके बाद आपका हो जाता है कंक्लूडिंग रिमार्क। कंक्लूडिंग रिमार्क लिख लेना है आपको 6 सीरियल नंबर पे, इस 6 सीरियल नंबर पे लिखना है। उसके बाद इसका पेज नंबर कितना है 13, तो वो दे देना है। उसके बाद देखिए ये हो जाता है। उसके बाद नीचे चलते हैं, देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए list of photography. List of photography में कुछ नहीं लिखा है तो इसको नहीं लिखना आपको। उसके बाद देखिए इंट्रोडक्शन आ गया। इंट्रोडक्शन आप 1 नंबर सीरियल नंबर में लिख रहे थे पेज नंबर 4 पे, तो इंट्रोडक्शन आपको लिख लेना है। इंट्रोडक्शन कैसे लिखना, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ, हम वीडियो को धीरे धीरे पॉज कर धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं, आप इसको देखते जाइए, स्क्रॉल कर रहे हैं वीडियो को, आप आराम से वीडियो को पॉज करके करके देखते जाइए कैसे लिखना कैसे नहीं। तो देखिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है, इसको आप देख लीजिएगा, देख के इस प्रकार लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये इंट्रोडक्शन ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, इंट्रोडक्शन ख़त्म जैसे हो गया। उसके बाद है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में आपको क्या लिखना है, तो उद्देश्य के बारे में लिखना है। उद्देश्य के क्या क्या लिख रहे हैं आप यहाँ पे, उसको भी इस तरह से लिखना है। देख लीजिए, हम इसको आपको दिखा देते हैं कि आपको इस प्रकार से बनाना पड़ता है प्रक्टिकम।
बीएड करने के लिए सेकंड सेमेस्टर में। बर्धमान यूनिवर्सिटी से कोई भी कॉलेज में अगर आप बीएड कर रहे हैं तो आपको इसी प्रकार से बनाना पड़ेगा प्रक्टिकम। तो देखिए उसके बाद यहाँ पे आ गया reason behind implementing social awareness campaign, इसके बारे में लिखना है आपको। तो इसके बारे में कैसे लिखना, क्या लिखना, देखिए लिखा हुआ है। इसको हम धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहे हैं, आप देख लीजिए और आराम से इसको देख के इस प्रकार आप भी लिख लीजिएगा। इस प्रकार देखिए लिखा हुआ है, जैसे जैसे लिखा हुआ वैसे आपको भी लिखना पड़ेगा, तो आप भी इस प्रकार से लिख लीजिएगा। वीडियो को धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहे हैं, आप अपना इसको पॉज करके देख लीजिए। देखिए यहाँ से आपका पेज नंबर 8 तक ख़त्म हो जाता है। उसके बाद है आपका reason behind selection of Lohapur. तो यहाँ आपको जिस जगह से आप बीएड कर रहे हैं उस जगह का नाम लिखना है। यहाँ हम बीएड कर रहे थे लोहापुर से, इसीलिए लोहापुर लिखे हैं। आपको अपना जगह का नाम देना है जहाँ से आप बीएड कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे कैसे आप reason behind selection of Lohapur, यहाँ पर लोहापुर के लिए चयन के पीछे कारण क्या है उसके बारे में लिखा गया है। तो आप भी इस प्रकार से लिख सकते हैं अपना जगह का नाम। यहाँ सिर्फ जगह का नाम चेंज कर देना आपको, और उस प्रकार से जैसे लिखा हो वैसे आपको भी लिखना है। तो देखिए इस प्रकार से लिख लीजिएगा। धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहे हैं वीडियो को, आप देखते जाइए, देख के इस प्रकार का ही आपको लिखना है। देखिए इस प्रकार लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए नीचे step taken to clean Lohapur, Lohapur को आप कैसे क्लीन कर सकते हैं उसके बारे में लिखा है। तो आप इस प्रकार अपना जगह का नाम लिख लीजिएगा जहां से आप बीएड कर रहे हैं उस जगह का नाम जहां आपका कॉलेज है। तो देखिए इस प्रकार से लिखा हुआ है, जो जो आप उसको देख के लिख लीजिएगा। देखिए इस प्रकार से लिखा हुआ है, जो जो लिखा हुआ आपको भी उसी प्रकार से लिखना है, सिर्फ अपना जगह का नाम चेंज कर देना है। देखिए वीडियो को आप अपना पॉज करके देख लीजिएगा, हम तो अपना स्क्रॉल कर करके दिखा रहे हैं आपको, खाली समझा रहे हैं कि कैसे लिखना कैसे नहीं, ये बता रहे हैं इस वीडियो में। आप मेरा मतलब है आपको सिर्फ सिखाना और समझाना कि कैसे लिखा जाता है। आप इसको देख के अपने से आराम से जैसे कि लिख सके, इसीलिए हम आपको दिखा देते हैं खाली कि कैसे आपको ये लिखना है। इस प्रकार लिख लेना है। लिखने के बाद देखिए यहाँ पे आपका आ जाता है फिर कंक्लूडिंग रिमार्क्स। कंक्लूडिंग रिमार्क्स में आप अपना लिख लीजिएगा जैसे लिखा है इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे जैसे लिखा है ऐसे लिख लीजिएगा।
तो देखिए एग्जामिन बाय MD जो भी नाम है उनका, वो इसका वेरीफाई किए हैं, इस प्रक्टिकम को चेक किए हैं, उनका नाम लिखा है यहाँ। 26/6/2018 में ये submit किया गया था collage में। तो तब का ये वीडियो है, सॉरी तब का ये प्रक्टिकम है 2018 का, जो कि collage में submit किया गया था और ये collage से चेक भी हुआ है, वो लिखा हुआ है यहाँ पे। तो देखिए ये इस प्रकार से ही आपको लिखना है b.ed में प्रक्टिकम को, जो कि आपका सेकंड सेमेस्टर में बनाना पड़ेगा। तो ये बेसिकली उन स्टूडेंट के लिए है जो कि आपका वर्धमान यूनिवर्सिटी से b.ed कर रहे हैं और वह अदर स्टेट से हैं, जो वेस्ट बंगाल से नहीं है, क्योंकि वेस्ट बंगाल का स्टूडेंट तो वो लोग अपना पेपर को बांग्ला में लिखेंगे और अदर स्टेट वाला को सिर्फ इंग्लिश में ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे दो ही लैंग्वेज चलते हैं, एक तो आपका इंग्लिश और एक बंगाली। तो बंगाली अदर स्टेट वाला स्टूडेंट लोग नहीं जानते हैं, उन लोग के लिए इंग्लिश में ही पेपर को भी लिखना है और असाइनमेंट को भी इंग्लिश में ही लिखना है। तो उन लोग के लिए ये वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। तो जैसे आपको बताया गया उस प्रकार से आप लिख लीजिएगा, इसी प्रकार से आपको बनाना पड़ेगा अपना प्रक्टिकम को। और तो चलिए देखिए ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि जो भी नया अपडेट आए b.ed रिलेटेड तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अगर आप b.ed इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर देते हैं। और अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो आप तो इसको सब्सक्राइब कर ही लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम नए नए वीडियो लाते रहते हैं b.ed के रिलेटेड प्रक्टिकम असाइनमेंट का और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लाते रहते हैं। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, धन्यवाद।